Hello friends, LGR study के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आपको बता दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम की बेहतर तैयारी के लिए LGR study inter पर ऑब्जेक्टिव सेशन की शुरुआत हो चुकी है और ये इस सेशन का पांचवा वीडियो है। तो आप इस सेशन को यदि ज्वाइन नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें और LGR study app को इंस्टॉल कर लें, जिसके बारे में हम आपको आगे जानकारी देने वाले हैं। फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं जो LGR study के नाम से है, और टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन करें जिससे आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलने वाली हैं। साथ ही PDF आपको बिल्कुल फ्री में प्राप्त होगी जो भी क्लास होगा LGR study inter पर। साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जो कि LGR study के नाम से है। और बेहतर तैयारी के लिए हमारी वेबसाइट W W dot L G R study dot com को विजिट करके आप अच्छी तैयारी का फ़ायदा उठा सकते हैं। अब आइए आज के टॉपिक की बात करते हैं। आज का जो टॉपिक है मौर्य काल से गुप्त काल का राजनीतिक एवं आर्थिक इतिहास। वहीं हेडिंग की बात करें तो पुरातत्व एवं प्राचीन भारत, ये आज का हेडिंग रहेगा। इसी के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। अब आइए थोड़ी सी चर्चा हम ऐप के बारे में कर लेते हैं कि हमारे ऐप से आपको कौन-कौन सी सुविधाएं मिलने वाली हैं और आप बेहतर तैयारी किस तरह से इस ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। तो आपको बता दें कि इस ऐप में आपको सभी विषय का, चाहे वो आर्ट्स हो, साइंस हो या कॉमर्स हो, सभी के VVI objective question का PDF, VVI subjective question का PDF, quick revision notes, model paper का PDF, class notes, online test, ये सारी सुविधाएं आपको यहाँ पर बिल्कुल फ्री में मिल रही है। इसलिए आप जल्द से जल्द LGR study app को इंस्टॉल करेंगे। अब आइए सीधे क्वेश्चन पर आते हैं। किस अभिलेख में सती प्रथा का उल्लेख मिलता है? तो आपको बता दें कि एरन के अभिलेख में सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। तो वहीं बात करें सती प्रथा की, तो इस पर अठारह सौ उनतीस ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा सबसे पहले प्रतिबंध लगा दिया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करें, बाणभट्ट की रचना कादम्बरी में किस शासन काल का वर्णन है? यानी कि बाणभट्ट की जो बुक है कादम्बरी, इसमें किस शासन काल का वर्णन किया गया है? तो आपको बता दें कि ये जो है हर्षवर्धन काल का वर्णन इसमें किया गया है कादम्बरी में, इसलिए इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा डी। और कादम्बरी की बात करें तो विश्व के प्रथम उपन्यास कहलाने का इसे गौरव प्राप्त है। कादम्बरी को विश्व का प्रथम उपन्यास कहलाने का गौरव प्राप्त है। अगले क्वेश्चन की बात करें, गुप्त संवत कब और किसके द्वारा शुरू किया गया? तो आपको बता दें कि 319 ईस्वी में चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा गुप्त संवत की शुरुआत की गई थी, इसलिए डी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, पंचतंत्र की रचना किसने की? तो पंचतंत्र की रचना जो की गई थी विष्णु शर्मा द्वारा की गई थी, इसलिए इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो न आर्यभट्ट होगा, न कालिदास, न वराहमिहिर। इसका perfect answer D Vishnu Sharma होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? बड़ा ही दिलचस्प क्वेश्चन है। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे?
A Ashoka, B Samudragupta, C Skandagupta, D Kumaragupta. आपको बता दें डी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। पाँचवीं सदी में बख्तियार खिलजी द्वारा जो है इसको नष्ट करवा दिया गया था। किसको? नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करवा दिया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल कहलाता है? आपको बता दें गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। तो बी यानी कि गुप्त काल इसका परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, अर्थशास्त्र में कितने प्रकार के विवाहों का उल्लेख मिलता है? तो अर्थशास्त्र में कुल विवाहों की जो संख्या है वो कितनी है, कितने विवाहों का उल्लेख मिलता है, ये आपको बताना है। दो, चार, आठ या फिर दस। चलिए हम आपको बताते हैं और कौन-कौन से विवाह, विवाह का उल्लेख है ये भी हम आपको बारीकी से बता रहे हैं। तो आठ विवाहों का उल्लेख अर्थशास्त्र में है, यानी कि आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख है। सबसे प्रथम जो है वो ब्रह्म विवाह, दूसरा दैव विवाह, तीसरा आर्य विवाह, चौथा प्रजापत्य विवाह और पांचवा की बात करें तो असुर विवाह, छठे नंबर की बात करें गंधर्व विवाह और राक्षस एवं पिशाच विवाह। ये आठ विवाह अर्थशास्त्र में इन सभी का उल्लेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अर्थशास्त्र की रचना कब हुई थी? अर्थशास्त्र की रचना जो की गई थी वो तीसरी शताब्दी में की गई थी और चंद्रगुप्त मौर्य उन्हीं का मंत्री था। चाणक्य कौटिल्य या फिर उसे आप विष्णुगुप्त कहें, उन्हीं के द्वारा जो है अर्थशास्त्र की रचना की गई थी। अगले क्वेश्चन की बात करें, नालंदा विश्वविद्यालय के छात्र थे कौन से यात्री जो थे दार्शनिक, वो नालंदा विश्वविद्यालय के छात्र थे, ये आपको बताना है। तो आपको बता दें कि इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो ह्वेन सांग होगा। ह्वेन सांग चीन के यात्री थे और पंद्रह वर्षों तक इन्होंने भारत की यात्रा की, यानी कि पंद्रह वर्षों तक ये भारत में रहे और उस समय इन्होंने एक बुक लिखा जिसका नाम था सी यू की, और इसके बाद ये फिर अपने कंट्री को लौट गए। तो इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो ह्वेन सांग एक चीनी यात्री था, बी इसका परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना जो की गई थी वो हरिसेन द्वारा की गई थी, इसलिए सी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, किस गुप्त शासक को उसके सिक्के पर बीना बजाते हुए दिखाया गया है? तो आपको बता दें कि समुद्रगुप्त का जो है सिक्के पर बीना बजाता हुआ पिक्चर मिला है और इससे पता चलता है कि ये बहुत ही संगीत प्रेमी थे। तो सी क्या हो जाएगा ये आप लोग भी जानते हैं। और सेशन को आप लोग फटाफट से शेयर करते चले ताकि आपकी तरह अन्य स्टूडेंट्स भी इसका फ़ायदा उठा सके और अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सके। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, इलाहाबाद प्रशस्ति का लेखक कौन है? तो इलाहाबाद प्रशस्ति का जो लेखक है वो है हरिसेन। कौन है? हरिसेन। और प्रयाग प्रशस्ति को ही इलाहाबाद प्रशस्ति भी क्या कहा जाता है, यानी कि इलाहाबाद प्रशस्ति बराबर प्रयाग प्रशस्ति दोनों एक ही है। तो हरिसेन इसका परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, चाणक्य भारत के किस शिक्षण संस्थान में अध्ययन किया था? चाणक्य जो थे चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री थे, प्रधानमंत्री थे, सॉरी, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे और ये किस विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण किए थे ये आपको बताना है। ए है नालंदा विश्वविद्यालय, बी तक्षशिला विश्वविद्यालय, सी विक्रमशिला यूनिवर्सिटी और डी उदंतपुरी विश्वविद्यालय। तो आपको बता दें चाणक्य जो थे वो तक्षशिला में अपना शिक्षा ग्रहण किए थे, इसलिए इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा तक्षशिला विश्वविद्यालय यानी कि बी। चलिए इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। प्राचीन भारत में उदंतपुरी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित था? उदंतपुरी विश्वविद्यालय जो स्थित था वो मगध में था। कहाँ था? मगध में था। तो ये इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, शक संवत की शुरुआत कब मानी जाती है? आपको बता दें शक संवत की शुरुआत जो है वो कनिष्क द्वारा अठहत्तर ईस्वी में की गई थी और भारत में अभी जो दो संवत है वो प्रचलित है। संवत जो है वो वर्ष के कैलेंडर को कहा जाता है और शक संवत की शुरुआत अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क द्वारा की गई थी। और दूसरा संवत की बात करें तो वो है विक्रम संवत, जिसकी शुरुआत इक्यावन ईसा पूर्व में विक्रमादित्य द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? विक्रमादित्य द्वारा की गई थी। दोनों संवत के जो है मंथ के नेम एकदम सेम है, लेकिन दोनों की शुरुआत अलग-अलग महीने से होती है। जहां शक संवत की शुरुआत की बात करें तो मार्च के बाईसवें तारीख से इसकी शुरुआत होती है। क्वेश्चन है, विश्व में पाए जाने वाली पहली धातु थी, यानी कि सबसे पहले विश्व में कौन सी धातु पाई गई ये आपको बताना है। लोहा, तांबा, टीना या फिर चांदी। आपको बता दें कि इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो तांबा, यानी कि सबसे पहले संसार में जो धातु पाई गई थी वो था तांबा, इसलिए बी इसका परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत की सबसे प्राचीनतम लिपि थी। भारत की सबसे प्राचीनतम लिपि कौन थी ये आपको बताना है। यदि आपको पता है तो जल्द से जल्द कमेंट सेक्शन में आप हमें कमेंट के माध्यम से आंसर दे सकते हैं। A Aramaic, B Brahmi, C Prakrit और डी पाली। चलिए अब हम आपको बताते हैं भारत की सबसे प्राचीनतम लिपि कौन सी है। तो ये है ब्राह्मी लिपि, बी इसका परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं, प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त शासक से है? A Chandragupta, B Samudragupta, C Chandragupta Vikramaditya और डी स्कंदगुप्त। आपको बता दें अड़सठ नंबर क्वेश्चन का सही आंसर जो हो जाएगा वो समुद्रगुप्त होगा। और प्रयाग प्रशस्ति की रचना जो की गई थी वो हरिसेन द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? हरिसेन द्वारा प्रयाग प्रशस्ति की रचना की गई थी। प्रयाग प्रशस्ति का दूसरा नाम जो है वो इलाहाबाद प्रशस्ति है, इलाहाबाद प्रशस्ति। तो अठहत्तर का क्या आंसर हो जाएगा ये आपको पता चल चुका होगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं।
ये क्वेश्चन है, अपने स्वयं के खर्चे से सुदर्शन झील की मरम्मत किसने करवाई थी? बड़ा ही रोचक क्वेश्चन है, अपने खर्चे से सुदर्शन झील की मरम्मत किसने करवाई थी? ये सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि सुदर्शन झील का निर्माण किसके द्वारा किया गया था। तो आपको बता दें इसका निर्माण जो है चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा किया गया था। वही बात करें इसके नाम की, दूसरे नाम की, तो इसे सुंदर पानी का झील भी कहा जाता है। सुंदर पानी का झील सुदर्शन झील को कहा जाता है। अब हम आपको बता दें हैं कि इस झील की मरम्मत किसने अपने खर्चे से करवाई थी, किस शासक ने? अशोक ने, कनिष्क ने, रुद्रदमन ने या फिर स्कंदगुप्त ने? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा, रुद्रदमन। तो आइए अब लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के लेखक जो है वो मेगास्थनीज है। अब आप ये कहेंगे कि इंडिका में किसके बारे में लिखा गया है? मेगास्थनीज की पुस्तक तो है इंडिका, लेकिन इससे इसमें किस शासक के बारे में लिखा गया है? तो आपको बता दें कि इसमें चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के बारे में बताया गया है और मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर के दूत थे जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आइए बात कर लेते हैं एक बार पुनः LGR Study App के बारे में। शुरुआत में आप यदि नहीं देखे होंगे तो अभी देख लीजिए। तो इस ऐप में आपको सबसे पहले हम आपको बता दें कि सभी विषय का VVI objective question, चाहे वो सब्जेक्ट किसी भी फैकल्टी का हो, आर्ट्स का हो, साइंस का हो, कॉमर्स का हो, VVI सब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, quick revision notes, model paper का PDF, class notes, online test, ये सारी सुविधाएं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। यानी कि यानी कि जीरो बैलेंस के डिपॉजिट पर आपको इतनी सारी सुविधाएं इस ऐप में एक साथ मिल रही है। इसलिए फटाफट से इस ऐप को आप इंस्टॉल करेंगे और फेसबुक पेज को लाइक करेंगे, टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन करेंगे और इंस्टाग्राम जो कि LGR Study के नाम से इसे इस पर जाकर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। W W dot L G R study dot com ये हमारा वेबसाइट है, यहाँ जाकर के आप बहुत सारी हेल्प प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.